श्री बागेश्वर बालाजी सरकार नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों सावधान, आपके जीवन में एक बहुत बड़ा भेद खुलने वाला है। मित्रों, एक ऐसे सच से पर्दा उठेगा जिसे सुनकर आपको मित्रों अपने कानों पर यकीन नहीं होगा। मित्रों, आप हमारे अपने लोग हैं, आप हमारा परिवार है, हम सिर्फ आपको आपकी सच्चाई बताते हैं। मित्रों, वह सटीक राशिफल जो आप हमेशा सुनने के लिए तरसते हैं ना मित्रों, बस वही राशिफल हम लेकर आ गए हैं। आने वाले 24 घंटे आप मरते दम तक कभी नहीं भुला पाओगे। इस वीडियो में बताएंगे। अंत तक ध्यान से देखना, बीच में छोड़ने की गलती बिल्कुल भी मत करना मित्रों, क्योंकि जिस जातक ने यह वीडियो अंत तक देख ली उसका जीवन संवर जाएगा, उसके जीवन में कभी कोई दुख नहीं होगा। मित्रों, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहले तो आपसे हाथ जोड़कर छोटी सी विनती है, क्योंकि वीडियो को लाइक करना बिल्कुल निशुल्क है, और कमेंट बॉक्स में 7 बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। मित्रों, जो भी जातक सच्ची श्रद्धा के साथ और सच्चे दिल के साथ लिखेगा ना, उसको अगले 24 घंटों में खुशखबरी भरा कॉल आएगा और परिवार में सब लोग आपकी वाहवाही करेंगे। मित्रों, हमारा सिर्फ एक ही मकसद रहता है कि हम आपको आपका सटीक राशिफल बताएं। मित्रों, लेकिन आपको इस वीडियो में कुछ उपाय भी जानने को मिलेंगे, यानी कि आपको यहां पर वो सब चीजें जानने को मिलेगी जो आपके जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए, सबसे पहले तो अगर हम बात करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार की, तो मित्रों, हमारे गुरुजी एक बहुत ही बढ़िया ज्ञान की बात कहते हैं। बड़े ही ध्यान से सुनिएगा इस ज्ञान को और अपने जीवन में जरूर उतारेगा। मित्रों, नमक जैसा किरदार बनाओ ना, कोई आपका ज्यादा इस्तेमाल करे ना कोई आपके बिना रह सके। बहुत छोटी सी बात है, लेकिन मित्रों आप सभी समझ सकते हैं। इसका मतलब कि नमक एक ऐसी चीज है कि अगर ज्यादा पड़ जाए तो खारा हो जाता है और नहीं हो तो उसके बिना कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। ठीक वैसा ही अपना किरदार बनाओ, ना किसी के साथ ज्यादा घुले मिले और ना ही मित्रों किसी के साथ बिल्कुल भी रिश्ता मत रखो। एक मिनिमम, एक मीडियम स्वभाव सबके साथ बनाकर रखो। यही बात गुरुजी ने कई बार पहले भी बताई है, लेकिन आपको समझ में नहीं आई है। मित्रों, आइए अब जान लेते हैं कि 24 घंटे जो हैं आखिर कैसे व्यतीत होंगे घर में। मित्रों, आपके किसी धार्मिक आयोजन के होने की संभावना बन रही है, क्योंकि मित्रों आप भी यह बात समझते हैं कि बहुत लंबा समय हो गया है और घर में किसी भी प्रकार का धार्मिक आयोजन नहीं हुआ है।
तो शास्त्रों में भी बताया गया है और हमारे गुरुजी भी कई बार कहते हैं कि अगर सप्ताह में नहीं तो कम से कम महीने में एक या दो बार घर में धार्मिक आयोजन अवश्य करने चाहिए। जैसे कि सत्यनारायण भगवान की पूजा हो गई, हनुमान चालीसा का पाठ हो गया, सुंदरकांड का पाठ हो गया, गृह शांति हवन हो गया या हमारे देवी देवताओं की पूजा हो गई। मित्रों, यह जो छोटी मोटी पूजाएं होती हैं, यह हमारे घर की ऊर्जा को बढ़ाती है, सकारात्मकता को बढ़ाती है। परिवार में मित्रों, इससे प्रेम बढ़ता है और परिवार में मित्रों एकरूपता आती है। बता देते हैं कि संतान की भविष्य की चिंताएं आपको अभी से ही सताने लगी हैं, लेकिन अभी मित्रों से बड़ा होने दो, उसको थोड़ी दुनिया देखने दो। वह खुद अपने आप समझ जाएगा कि उसे जीवन में क्या करना है और कैसे करना है। आपको अपनी संतान पर किसी भी बात का दबाव नहीं बनाना है। मित्रों, यह बात आप अपने दिमाग में उतार लीजिए। वहीं इस वक्त ध्यान रखिएगा कि कुछ लोग आपके खिलाफ आपकी मित्र छवि को खराब करने का प्रयास करेंगे, लेकिन आप वह इंसान हैं जहां आप लोगों को अपने बातों से लुभा लेते हैं। तो अगर कुछ लोग आपका नाम खराब करने की कोशिश कर भी रहे हैं मित्रों, तो आपको निश्चिंत रहना है, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। बता देते हैं कि अपने आप को मित्रों थोड़ा सा सकारात्मक बनाकर रखें। और जो जातक सरकारी नौकरी कर रहे हैं मित्रों, अभी के समय में आप देख रहे होंगे कि सरकारी जो अधिकारी रहते हैं उनके खिलाफ कैसे कैसे केस बंद रहे हैं। बस हम आपको डराना नहीं चाहते हैं, हम आपको सतर्क करना चाहते हैं कि कोई भी उल्टा सीधा काम ना करे, जिसकी वजह से मित्रों आपकी नौकरी पर आंच आए और आपकी छवि पर आंच आए। आप सबके साथ मधुर संबंध बनाकर रखें और मित्रों, ईमानदारी और सत्यता का ही आपको रास्ता अपनाना है, क्योंकि यह वह रास्ता है जो कभी समाप्त नहीं होता है। मित्रों, आपकी पदोन्नति होने के भी योग बन रहे हैं। अचानक से आपके बड़े अधिकारी द्वारा आपको मित्रों अपनी प्रतिभा का शुभ समाचार मिलेगा। आगे कुछ चमत्कारी उपाय भी हम आपको बताने वाले हैं, जिन्हें आजमाकर आप अपने जीवन में खुशियां भर सकते हैं। पूजा के दौरान तुलसी को लाल चुनरी अर्पित करें और कच्चा दूध चढ़ाएं। मान्यता के अनुसार ऐसा करने से परिवार के सदस्यों को मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है और सभी कार्यों में सफलता मिलती है। दुआएं वहां काम आती है जहां दवा भी असर नहीं करती। सफलता तब मिलती है जब आपके सपने आपके बहाने से बड़े हो जाते हैं। कभी-कभी कुछ नकारात्मक विचार आपके आत्मविश्वास को डगमगा भी सकते हैं। युवा वर्ग व्यर्थ की बातों में समय नष्ट न करें और अपनी पढ़ाई अथवा करियर पर ध्यान दें।
तनाव न लेकर समस्या का हल निकालने का प्रयास करें। गले में इन्फेक्शन और खांसी जुकाम जैसी परेशानी हो सकती है। वर्तमान मौसम की वजह से अपना खान पान व्यवस्थित रखना जरूरी है। कठिन निर्णय लेते समय आपको अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना होगा। लोग आपके स्वभाव का गलत फायदा न उठाएं, इस बात का ध्यान रखें। कम समय में काम पूरा होने से नई बातों पर ध्यान देना संभव हो सकता है। जीवन में उत्साह बरकरार रहेगा। दूसरों की मदद करने से प्रसन्नता मिलेगी। बाधाएं आ सकती हैं। सक्षमता होने के बाद भी काम पूरा नहीं होगा। निराशा रहेगी। दोपहर में खर्च अधिक होंगे। शेष सभी समय में आय अच्छी रहेगी। मित्रों, आपको बताते हैं कि पिछले कुछ समय से आपके जीवन में बहुत सारी समस्याएं चल रही थीं, तो आपको मित्रों उन परेशानियों का हल मिलेगा। थोड़ी सी मेहनत से ही आप अपने जीवन के तमाम कष्टों को दूर करने में सफल रहेंगे। तो वहीं मित्रों आपको संसाधन और सहायता आसानी से मिलेगी। जिस क्षेत्र में आपको जिस संसाधन की कमी महसूस हो रही थी तो वह कमी पूरी होगी और केवल अपने ईगो पर नियंत्रण रखें, नहीं तो इससे नुकसान किसी और का नहीं बल्कि आपका ही हो सकता है। आपके अंदर जो ईगो पनप रहा है उस ईगो को जड़ से मिटाने की कोशिश आपको करनी है और सभी के लिए मन में विनम्रता की भावना रखनी है। सभी से मिलजुल कर रहना है। ऐसा नहीं है मित्रों कि आपके जीवन में खुशियां आ रही हैं, पैसा आ रहा है तो आप अपने आप में अहंकार लेकर आएं। अहंकार का जो एक ही बल रहता है वह इंसान को कमजोर कर देता है और खत्म कर देता है। अहंकार जीवन में बिल्कुल भी मत पालिए, चाहे वह किसी भी चीज का हो। मित्रों, आपको बता दें कि बदलते समय में असमंजस्य के कारण मन में परेशानी रह सकती है, किंतु केवल यह एक फेज है जो जल्दी ही समाप्त हो जाएगा। यानी कि मन में जो परेशानियां चल रही हैं वह थोड़े समय के अंतराल में अपने आप खत्म होगी। संयम से काम लें और अपना फोकस अपने काम और अपनी जिम्मेदारियों पर बनाए रखें। आपको अपने नए बॉस का साथ मिल सकता है, तो आप महान सफलता के लिए सक्षम भी हैं। नए बॉस आपके जीवन में आएंगे। आप अपने दोस्तों के लिए अपने प्यार का इजहार कर सकते हैं, तो वे तुम्हें वापस से प्यार करेंगे, यानी कि आपको प्यार के बदले प्यार मिलेगा। यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में किसी नए व्यक्ति का आगमन हो, आप अपने रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको अपनी मोहब्बत का इजहार करना पड़ेगा। साथ ही मित्रों, आपको बता दें कि यह समय जैसे कि बहुत ही ज्यादा कीमती है, तो किसी की भी व्यर्थ की बातों में उलझकर परेशान या तनावग्रस्त होने का नहीं है। इस समय का भरपूर सदुपयोग करें, क्योंकि यह समय एक बार गया तो पुनः लौटकर नहीं आएगा और फिर इसके बाद जो होगा उसके जिम्मेदार आप स्वयं होंगे, क्योंकि फिर भुगतना आपको ही पड़ेगा। इसलिए इस वक्त का जो आपको फायदा उठाना है उठाइए। यदि कोई परेशानी चल रही है तो वह परेशानी जल्द ही हल हो जाएगी।
ऐसा ग्रह संकेत दे रहे हैं और असामंजस्य की स्थिति आपको हो सकती है। अब असामंजस्य की स्थिति में स्वयं के आत्मविश्वास को और विश्वास को डगमगाने ना दें। किसी पुराने जानकार से आपकी मुलाकात हो सकती है तो मित्र आपको बता दें कि आपको किसी नए अवसर से वह जानकार अवगत करवाएगा। आज के इस समय में आप परेशानियों से घिरे रहते हैं, लेकिन यह जो समय रहेगा, इन समय के अंतराल में सारी परेशानियां दूर रहेगी। काम असाधारण रूप से शानदार रहेगा और आपको अपना काम पसंद भी आएगा। मित्रों, वहीं आपको बता दें कि कभी-कभी आप हर क्षेत्र में कहीं ना कहीं मात खा रहे हैं, चाहे वह व्यापार से संबंधित हो, चाहे परिवार से संबंधित हो। आखिर उस मौत की वजह क्या है? क्यों आप पीछे रह रहे हैं? इस बात का पता लगाएं। आपका साथी आपकी कंपनी से प्यार करता है और आप अपने प्यार का एहसास कराते हैं, यानी आप साथी के साथ रहना ज्यादा अच्छा आपको भी लग रहा है, भी आपकी इसी भावना का ख्याल रख रहे हैं तो कुछ विशेष भी हो सकता है। आपको लोगों में कुछ प्रतिक्रियाएं मिल सके, जिससे प्रेरणा भी मिलेगी कि लोग आपके लिए कुछ अच्छा कर रहे हैं, तो आप भी उनको बेहतर देने का प्रयास करें। मित्रों, आपको बता दें कि कुछ वरिष्ठ लोगों को आपकी कार्यशैली से कोई ऐतराज हो सकता है। अब ऐसे में थोड़ा सा उनके मन में क्या चल रहा है, इस बात को जानने की कोशिश करें और थोड़ा सा वक्त उनको दे दें। आपको अपने आप को परिस्थितियों के अनुरूप बदलना होगा, यानी कि जैसी परिस्थितियां जीवन में आती है वैसी ही परिस्थितियों के अनुरूप खुद को ढालें। आप कुछ भावुक भी हो सकते हैं। इस कारण आपका कुछ समय पुरानी बातों को सोचने या उन यादों में गुजर सकता है जो पल आपकी जिंदगी के लिए बहुत कीमती थे। मित्रों, काम पर फोकस आपका पूरा रहेगा, लेकिन आपको अपने भीतर कुछ बदलाव करने होंगे। आप जो कुछ भी करते हैं उसके अनुरूप बने। जैसी परिस्थितियां आपके जीवन में बनती हैं उसी परिस्थिति के अनुरूप स्वयं को ढालें। पहले भी आपको बताया है, आपको कुछ पुरानी यादें परेशान कर सकती है। पुरानी यादें जैसे कि आपका कोई पुराना साथी आपके जीवन में पुनः लौट कर आ सकता है। भूतकाल में कुछ ऐसी घटनाएं घटी थीं जिन्होंने आपको नकारात्मकता के जाल में घेरा था, वह फिर से उजागर हो सकती है। ऐसे में अपनी भावनाओं को नियंत्रण रखें। स्वयं की जो भावना है उसको सीमित विचारों में बांध कर रखना बहुत जरूरी है। मित्रों, आपको बता दें कि हर तरफ से सहयोगात्मक और सकारात्मक वातावरण आपको मिलेगा। हर तरफ से आपको सहयोग मिलेगा। लोग खुद आपकी मदद के लिए आगे आ सकते हैं। ध्यान रखिएगा मित्रों कि यह समय बहुत कीमती साबित होने वाला है। लोग आपकी मदद के लिए आगे आएंगे, लेकिन किसी की आपकी बातों और विचारों से काफी प्रेरणा मिल सकती है। लोग आपसे बहुत कुछ सीखेंगे, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपसे लोग जुड़े रहना पसंद करेंगे। आपको अपनी छवि छवि को मजबूत करने के लिए काम करने का बहुत अच्छा समय है।
मित्रों, स्वयं के जो इमेज को आप निखारना चाह रहे थे, ध्यान रखिएगा कि आपके चरित्र से ही आपका चरित्र निखरेगा। आपका अपने प्रियजनों के साथ समय बहुत अच्छा गुजरेगा। आपकी टीम आपके काम से प्रेरित है। वे मदद के लिए आपके पास आएंगे। अपने प्रेमी से बात करें, वे आपको कोई राज बता सकते हैं। आपका साथी आपके साथ अपनी रुचियों को साझा करना पसंद करेगा। जो आपके साथी के मन में चल रहा है वह बात साथी के मुंह पर भी आएगी, जिससे आपके बीच में और नजदीकियां बढ़ेगी। मित्रों, आपको बता दें कि अपने प्रेमी से बात करें। बात करना आपको अच्छा लगता है। दुआएं वहां काम आती है जहां दवा भी असर नहीं करती। सफलता तब मिलती है जब आपके सपने आपके बहाने से बड़े हो जाते हैं। आज का प्रेरणादायक सुविचार, जीवन में भले ही कैसे भी मोड़ आए, मगर आप अपने जीवन पर हमेशा विश्वास रखना, क्योंकि जीवन में आप जिन समस्याओं से निकलोगे वही समस्या भविष्य में आपका कवच बनकर आपकी रक्षा करेंगे। ऐसे व्यक्ति को संभाल कर रखें जिसने आपको समय और समर्पण दिए हो। इंसान का ज़मीर और शतरंज का वजीर एक जैसा होता है, क्योंकि अगर दोनों मर गए तो खेल खत्म। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो यह बात ध्यान रखना, केवल पढ़ाई पर ही ध्यान हो, सिर्फ बाकी कुछ भी जरूरी नहीं। इस समय सब कुछ मिल जाएगा, लेकिन यह कीमती वक्त लौट कर नहीं आएगा। सकारात्मक सोच के साथ जीवन में आगे बढ़े। किसी चीज की खरीदारी या किसी चीज के लेन देन में यदि इन चीजों को आप मजाक में लेंगे तो आपका बड़ा नुकसान हो जाएगा। आपके अपने ही दोस्तों आपके खिलाफ षड्यंत्र रच रहे हैं और उस षड्यंत्र में फंसना आपकी स्वाभाविक सी बात है। और दोस्तों, उस षड्यंत्र में आप आसानी से फंसने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आप अपनों पर बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं। जब तक दोस्तों आप अपनों की असलियत अपनी आंखों से नहीं देखेंगे, तब तक दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा, और यह असलियत दोस्तों बहुत जल्द आपको दिखाई देने वाला है। साथ ही दोस्तों, आज का दिन आपके लिए विशेष भी रहेगा, क्योंकि आज आप किसी दूसरे शहर में रहने वाले से या विदेश में किसी से संपर्क स्थापित भी करेंगे या आपके करियर के लिए फायदेमंद होगा। अपनी मेल देख लें, क्योंकि मेल बॉक्स में कोई महत्वपूर्ण अवसर आपकी प्रतीक्षा कर रही है। विदेश में रह रहे कोई मित्र आपको साथ काम करने के लिए आमंत्रित कर सकता है। शुभ रंग आपका रहेगा आज सफेद, परंतु दोस्तों आपको अपनों से थोड़ा बचकर रहना होगा। यदि दोस्तों अपनों से जरा बचेंगे तो इन दिनों ग्रह स्थिति आपके पक्ष में पूरी तरह से मेहरबान है। इनका पूरा भरपूर सहयोग करें। नए नए लोगों से संपर्क स्थापित होंगे और यह संपर्क बहुत ही लाभदायक भी होंगे।
रुका हुआ पैसा मिलने की पूरी संभावनाएं हैं। किसी मित्र को आर्थिक मदद भी करनी पड़ सकती है और इस वजह से आपका बजट भी प्रभावित होगा। घर में किसी छोटी सी बात को लेकर वाद विवाद ना खड़ा होने दें। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। आज पार्टनरशिप संबंधित कारोबार में अनबन होने की आशंकाएं दिख रही हैं। लेबर परेशान करेगी। बेहतर होगा कि तनाव की बजाय शांति से समाधान निकाले। सरकारी सेवारत व्यक्तियों के लिए उन्नति के बेहतरीन योग बने हुए हैं। पति पत्नी के बीच आपसी सामंजस्य उत्तम रहेगा। घर का माहौल भी अनुशासित तथा मर्यादित बना रहेगा। प्रेम प्रसंगों में कुछ मतभेद उभर सकते हैं, ध्यान रखें। साथ ही नशा, जोड़ों में दर्द जैसी समस्या भी देखी जाएगी। अपना खान पान व दिनचर्या को व्यवस्थित रखना अति आवश्यक है। अपनी क्षमता को सही तरीके से समझे और श्रम के जरिए जीवन में सुधार करना होगा। परिवार के लोगों से प्राप्त हो रहे टिप्पणी के कारण विश्वास की कमी और नकारात्मकता बढ़ेगी। जो लोग आपके पक्ष को समझने में सक्षम नहीं हैं, ऐसे लोगों की बातों को नजरअंदाज करना ठीक होगा। जीवन में नई शुरुआत भी हो सकती है। काम से संबंधित महत्वपूर्ण लोगों के साथ मुलाकात होगी। इस कारण नए अवसर मिलेगा। साथ ही रिलेशनशिप से संबंधित चिंता छोड़कर पार्टनर के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ने की कोशिश करें। पिछले कुछ समय से चल रहे किसी समस्या का समाधान आज मिल जाएगा। अगर किसी संबंधी के साथ वाद विवाद चल रहा है तो किसी की मध्यस्थता से हल हो जाएगा। युवा वर्ग ध्यान रखें कि चतुराई और विवेक से काम लेना परिस्थितियों को आपके पक्ष में करेगा। प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ परेशानियां अभी भी बनी रहेंगी, परंतु इस समय किसी के साथ भी वाद विवाद की स्थिति में ना पड़े। रिश्तों में विश्वास की कमी ना आने दें। हालांकि सभी को खुश रखना नामुमकिन है। विद्यार्थी अपने किसी विषय की समस्या को लेकर चिंतित रहेंगे। करना है कि मंगलवार का जो दिन होता है वह हनुमान जी का होता है और हनुमान जी किसके अंश हैं? भगवान शिव के। मंगलवार के दिन शिवलिंग को पके चावल से ढक दो और फिर उसके बाद उस पर सात बेलपत्र अर्पित कर दो। कितने? सात बेलपत्र। ऐसा माना जाता है कि यह उपाय बहुत ही अचूक है और ऐसा करने से आपकी धन से जुड़ी समस्या दूर होती है और आप कर्ज से मुक्ति पाते हैं और मां लक्ष्मी की कृपा आप सब पर बनी रहती है, क्योंकि अक्षत जो होता है भगवान शिव को प्रिय होता है और अक्षत इसीलिए चढ़ाया जाता है कि जीवन में सुख शांति, धन धान्य, अन्नपूर्णा देवी की कृपा बनी रहे और घर में बरकत हमेशा बनी रहे। मित्रों, आने वाले समय में आप बहुत अच्छे से अपने समय को व्यतीत करेंगे। सुख शांतिमय आपका जीवन बीतेगा। आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि जो लोग आपके बारे में बुरा बोलते हैं या बुरा सोचते हैं उनको मुंह नहीं लगाना है। उन्हें अपने हाल पर छोड़ देना है, क्योंकि हाथी चलते हैं और कुत्ते भौंकते हैं। ये कहावत तो आपने सुनी ही होगी।
इसी कहावत को साथ और ध्यान रखते हुए आगे बढ़े। मित्र, आपकी उपलब्धि को देखकर आपके दुश्मन की नीयत बिगड़ सकती है, तो यह आपके लिए बड़े ही चिंता का विषय रहेगा, क्योंकि दुश्मन आपका बुरा करने की सोचेंगे। आपका बुरा करने के बाद भी आपको नहीं छोड़ेंगे, जिस वजह से आपको बहुत ज्यादा दुख होगा। आपको दुखी नहीं होना है, आपको अपने कर्म पर ध्यान रखना है, क्योंकि कुछ दुश्मन आपके खिलाफ किसी प्रकार का षड्यंत्र रच सकते हैं, तो षड्यंत्र के लिए आपको तैयार रहना है। आपको किसी से भी फालतू बातों में नहीं उलझना है। कुछ लोग आपको भड़काने की कोशिश करेंगे, कुछ लोग आपको बहलाने की कोशिश करेंगे, कुछ लोग आपको लालच देने का प्रयास करेंगे, तो कुछ लोग आपको धक्का देने का प्रयास करेंगे। आपको बिल्कुल भी उनके जाल में फंसना नहीं है। अपने काम पर ध्यान रखें, अपने माता-पिता की सेहत का विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि इस संसार में उनसे बढ़कर कुछ नहीं है। प्रेम, पैसा, मोह, यह सब एक वक्त के बाद हमें त्यागना पड़ेगा, लेकिन जो हाथ में है उसे संभाल कर रखिए। वह अगर आपने आज संभाल लिया तो कल आपको अच्छा खासा उसका मुनाफा मिलेगा। मित्रों, कोई भी रिश्ता मुनाफे में आकर ना करें। अगर आप भविष्य के बारे में बहुत ज्यादा चिंतित हैं और आप सोच रहे हैं कि भविष्य में क्या होगा, कैसे होगा, तो मित्रों देखिए, एक ही बात कहूंगा कि भगवान श्री राम को भी पता नहीं था। जिस रात उन्हें राम राज्य मिलने वाला था, गद्दी मिलने वाली थी, उस रात उन्हें वनवास मिल गया। तो देखिए कि जो होना है वह होकर रहेगा, इसलिए ज्यादा दूर का भी ना सोचें और ज्यादा पास का भी ना सोचें। जो हाथ में है उस पर विचार करें और उसे बेहतर बनाने का प्रयास करें। एक ही सलाह आपको दी है मित्रों। और एक बात भगवान श्री कृष्ण ने कही है कि बिन मांगे मोती मिले, मिले मांगे न भीख। यह बात बड़ी ही सिद्ध है कि कभी-कभी हमें मांगने से भीख भी नहीं मिलती है और कभी-कभी हमें बिन मांगे मोती मिल जाते हैं। इसे भगवान की लीला कहते हैं, इसे भगवान का खेल कहते हैं, क्योंकि जो भगवान चाहते हैं वह तो होकर ही रहेगा। परमात्मा ने सबके लिए सब कुछ लिखा है, ऐसा नहीं है जिसके हाथ नहीं है उसे भी भगवान खाने को देता है। इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति भूखे पेट नहीं सोता है। जिसका कोई नहीं होता है उसका ऊपर वाला परमात्मा होता है। इसलिए मित्रों, एक सलाह दी जाती है, चिंतन बिल्कुल ना करें, क्योंकि जो चिंता होती है वह उस चिंतन का एक माध्यम है। चिंता चिता समान होती है। आपको सुबह शाम भगवान की भक्ति और पूजा पाठ में अपना ध्यान अवश्य लगाना है। आपको सुबह डेली मंदिर जाने की आदत डालनी है और शाम के वक्त घर में पूजा पाठ का प्रोग्राम करना है। कई समय से आपके घर में किलकारी से संबंधित शुभ सूचना नहीं मिल रही थी। आपने बहुत प्रयास कर लिए, लेकिन अब हो जाइए सावधान, क्योंकि आने वाले समय में आपको एक अच्छा खास भगवान का प्यारा सा तोहफा मिल सकता है। मित्रों, अपने परिवार के लोगों की आपको थोड़ी सी चिंता सताएगी।
आखिर परिवार में चल क्या रहा है। परिवार में आपस में बैठकर बातचीत करें और उसे सुलझाएं, क्योंकि मित्रों आप थोड़ा सा भयभीत टाइप के व्यक्ति हैं। छोटी छोटी बातों को लेकर आप घबरा जाते हैं। घबराना बिल्कुल नहीं है। घबराना किसी भी समस्या का समाधान नहीं है। ठंडे दिमाग से बैठकर अगर आप उस समस्या का हल ढूंढ लेंगे तो आपको वह जरूर मिलेगी। कभी कभी ऐसा होता है कि जब परिस्थितियां बहुत ज्यादा बिगड़ जाती हैं, हम घबरा जाते हैं। हे भगवान, इधर से भी समस्या आ रही है, उधर से भी देखिए। जीवन में एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा कि हर समस्या हमें कुछ ना कुछ सिखा कर जाती है। जैसे कहते हैं ना कि जीवन में किस चीज से हमें शिक्षा मिलती है, तो जीवन में हमें ठोकर से शिक्षा मिलती है। ऐसी कौन सी चीज है जिसे खाने के बाद इंसान संभल जाता है, उसे ठोकर कहते हैं। आपको एक छोटा सा चमत्कारी उपाय और बता देते हैं, उसे ध्यान से सुन लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि बड़ा ही चमत्कारी है और बार बार ऐसे उपाय आपको जानने को नहीं मिलेंगे। लाल किताब का उपाय है, ध्यान से सुनिएगा। मित्रों, लाल किताब के अनुसार जो श्री यंत्र होता है, उसे श्री यंत्र को हफ्ते में किसी भी दिन आपको क्या करना है कि एक साफ सुथरे लाल कपड़े में लपेट कर रखें और जो पंचामृत होता है, दूध, दही, घी, शक्कर, शहद, उससे स्नान कराएं। इसके बाद उसे घर के पूजा मंदिर में स्थापित कर दें और रोजाना उसकी पूजा अर्चना करें। ऐसा माना जाता है कि यह करने से जीवन में खुशियों का आगमन होता है, परिवार में शांति स्थापित होती है। जिस चीज की मनोकामना हम मांगते हैं वह मनोकामना पूरी होती है। और मित्रों, एक छोटा सा उपाय और है कि अगर आप लंबे समय से मुश्किलों का सामना कर रहे हैं, मुश्किलें खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं, तो ऐसे में मंगलवार और शनिवार के दिन सुबह स्नान करने के बाद हनुमान जी की पूजा करें।